आज के इस tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे एक cinematic intro. Guys stick around and keep watching. What's up guys, मैं अभिषेक एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक नए tutorial के साथ में। तो आज के इस tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे एक cinematic intro, यूज करेंगे Premiere Pro software plus After Effect. So guys बिना कुछ देरी किए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सबसे पहले एक लुक देते हैं आज के इंट्रो की, then हम लोग शुरू करते हैं अपना tutorial.
Premiere pro में सबसे पहले हम लोग क्रिएट करेंगे सीक्वेंस। तो सीक्वेंस क्रिएट करने के लिए हम लोग न्यू आइटम पे क्लिक करेंगे और सीक्वेंस को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम लोग सीक्वेंस सेलेक्ट करेंगे D N X H Q one zero eight zero P twenty five frame per second and यहाँ पे हम लोग अपने सीक्वेंस को नाम दे देंगे cinematic title and okay press कर देंगे। अब हम लोग हमारे टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करेंगे और प्रीव्यू विंडो के ऊपर क्लिक करेंगे। फॉन्ट आज यूज करने जा रहे हैं उसका नाम है Bankir Retro और फॉन्ट साइज को हम लोग यहाँ से इंक्रीज करेंगे थ्री हंड्रेड पे एंड then हम लोग यहाँ पे हमारा टेक्स्ट एंटर करेंगे। तो मैं एंटर कर रहा हूँ this summer. अब हम लोग केवल दिस को सेलेक्ट करेंगे और दिस के साइज को हम लोग रिड्यूस करेंगे 200 पे। अब गाइज हम लोग कंट्रोल ए करके सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसकी वर्टिकल पोजीशन जो टेक्स्ट की स्पेसिंग है उसको रिड्यूस करेंगे ऑलमोस्ट this much और यहाँ से हम लोग हमारे टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करेंगे एंड अलाइन एंड ट्रांसफॉर्म में जाके इसकी horizontally position and vertically position को सेंटरली अलाइन कर देंगे। अब हम लोग हमारी टाइमलाइन के ऊपर जूम करेंगे और जो हमारा ये टेक्स्ट है ये फाइव सेकंड का है, इसको रिड्यूस करके हम लोग थ्री सेकंड पे कर देंगे। अब गाइज इस टेक्स्ट के ऊपर हम लोग राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करके हम लोग जाएंगे replace with After Effect composition पे, तो ये हमको ले जाएगा आफ्टर इफेक्ट में। यहाँ पे हम लोग project save as cinematic title and okay press कर देंगे, सेव कर देंगे। तो ये हमारा जो this summer है वो अब आफ्टर इफेक्ट में आ गया। अब गाइज यहाँ पे मैंने दो टेक्सचर ऑलरेडी इंपोर्ट कर रखे हैं जो हम इस क्लिप में यूज़ करने वाले हैं। तो इनमें से जो भी टेक्सचर आप यूज़ करना चाहते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जैसे इस टेक्सचर को ड्रैग करके इसके नीचे ड्रॉप करता हूँ एंड then इसको मैं यहाँ से अलाइन करता हूँ मेरे टेक्स्ट के साइज़ के हिसाब से। अब गाइज मैं यहाँ पे ट्रैक मैट लगाऊंगा। तो ट्रैक मैट अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं शो हो रहा है तो आप यहाँ से जो टॉगल स्विचेज हैं आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ट्रैक मैट ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इसको सेलेक्ट करेंगे और अल्फा मैट ऑन कर देंगे। तो जो हमारा टेक्सचर था वो अब हमारे टेक्स्ट के अंदर आ गया। अब गाइज हम हमारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और इसकी कॉपी क्रिएट करेंगे कंट्रोल डी करके एंड इसको ड्रैग करके सबसे नीचे ड्रॉप करेंगे और यहाँ से इसकी विजिबिलिटी को ऑन कर देंगे। Then हम लोग जाएंगे इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में और यहाँ पे हम लोग सेलेक्ट करेंगे ड्रॉप शेडो। ड्रॉप शेडो को हम लोग ड्रैग करेंगे, कॉपी की हुई टेक्स्ट लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे एंड then यहाँ से इसकी ओपेसिटी को हम लोग हंड्रेड परसेंट कर देंगे और जो इसकी डायरेक्शन है उसको हम लोग 180 डिग्री पे करेंगे एंड डिस्टेंस को हम लोग 25 पे करेंगे एंड सॉफ्टनेस को हम लोग 35 पे करेंगे और यहाँ से हम लोग सेलेक्ट करेंगे शेडो ओनली। अब आप लोग देख रहे हैं कि जो हमारा टेक्स्ट है उसके नीचे शेडो आ गई है। अब हम लोग हमारे premiere pro सॉफ्टवेयर में जाएंगे तो ये जो हमने वहाँ पे टेक्स्ट क्रिएट किया था वो अब यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गया। अब हमारी टेक्स्ट वाली लेयर को हम लोग ड्रैग करके ट्रैक टू के ऊपर शिफ्ट कर देंगे। अब गाइज यहाँ पे हम लोग इंपोर्ट करेंगे जो हमको सपोर्टिंग फाइल्स की रिक्वायरमेंट है। तो राइट क्लिक करेंगे, इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे एंड जो हमारी रिक्वायरमेंट है, जो हमारी रिक्वायर्ड क्लिप्स हैं उनको सेलेक्ट करेंगे और इंपोर्ट कर लेंगे। अब गाइज यहाँ से हमारी बैकग्राउंड क्लिप को हम लोग ड्रैग करके ट्रैक वन के ऊपर ड्रॉप करेंगे एंड इसके साइज को भी रिड्यूस करके हम लोग थ्री सेकंड पे कर देंगे। अब गाइज हम लोग हमारी बैकग्राउंड क्लिप को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से इफेक्ट कंट्रोल के अंदर जाएंगे और इफेक्ट कंट्रोल के अंदर जाके हम लोग स्केल एनिमेशन ऑन करेंगे और बैकग्राउंड की स्केल को हम लोग यहाँ से इंक्रीज़ करेंगे अराउंड 300 एंड then हम लोग हमारे प्ले हेड को कुछ फ्रेम आगे लेके जाएंगे और यहाँ पे इसकी स्केल को हम लोग कर देंगे 100। अब गाइज जो स्टार्ट पॉइंट था एनिमेशन का उस पर हम लोग राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे ईज आउट और एंड पॉइंट को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे ईज इन। अब गाइज हम लोग इसका ग्राफ पैनल ओपन करेंगे। तो ग्राफ ओपन करने के लिए हम लोग इस एरो पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ग्राफ आ जाएगा। अब हम हमारे एंड पॉइंट को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे और यहाँ से जो इसका ऑटोमेटिक रेंज रीस्केलिंग टूल है इसको हम लोग डीसेलेक्ट कर देंगे और अब जो हमारे ग्राफ के नोड्स हैं इनको हम लोग सेलेक्ट करके और इसको हम लोग अलाइन करेंगे कुछ इस तरह से और अब इसको हम लोग ड्रैग करके और एंड में ले जाएंगे एंड अगेन एक और बार इसको अलाइन करेंगे, एक परफेक्ट लाइन क्रिएट करेंगे हम लोग यहाँ पे। तो अब ये पूरी तरह से परफेक्टली क्रिएट हो गया। अब गाइज हम लोग हमारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, प्ले हेड को स्टार्टिंग में लेके जाएंगे और यहाँ से टेक्स्ट की स्केल एनिमेशन को ऑन करेंगे और टेक्स्ट की स्केल को हम लोग यहाँ से इंक्रीज करेंगे 300 पे। प्ले हेड को कुछ फ्रेम आगे लेके जाएंगे, कुछ सेकंड्स आगे लेके जाएंगे और यहाँ पे इसकी स्केल को हम लोग कर देंगे 70 पे। And again starting point select करेंगे एनिमेशन का, राइट क्लिक करेंगे, ईज आउट सेलेक्ट करेंगे, एंड पॉइंट सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, ईज इन सेलेक्ट करेंगे। अगेन ग्राफ ओपन करेंगे और इसमें भी हम लोग उसी तरह से लाइन क्रिएट करेंगे ताकि इफेक्ट स्मूथली वर्क करे। अब इसको ड्रैग करके एंड पॉइंट को हम लोग क्लिप के एंड में ले जाएंगे और थोड़ा सा और अलाइन करेंगे कुछ इस तरह से गाइज। अब हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे रोटेशन, प्ले हेड को स्टार्टिंग में लेके आएंगे और रोटेशन एनिमेशन ऑन करेंगे और यहाँ पे रोटेशन में हम लोग माइनस सेवन डिग्री एंटर करेंगे। फ्रेम कुछ सेकंड आगे जाएंगे प्ले हेड लेके और इसको हम लोग यहाँ से ज़ीरो कर देंगे। एंड यहाँ पे भी हम लोग सेलेक्ट करेंगे ease out and ease in. इसके भी ग्राफ को हम लोग ओपन करेंगे, थोड़ा सा इसको आगे लेके जाएंगे, पूरा एंड तक नहीं लेके जाएंगे और यहाँ से भी इसके ऑटोमेटिक एनिमेशन टॉगल स्विच को हम लोग ऑफ कर देंगे और हल्का सा इसको अलाइन करेंगे। अब गाइस सिमिलर वे में हम लोग फर्दर टेक्स्ट क्रिएट करेंगे, तो मैं जल्दी से फर्दर टेक्स्ट क्रिएट कर लेता हूँ। सो फर्दर टेक्स्ट क्रिएट करने के लिए भी हम लोग सेम टेक्स्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एंटर करेंगे द न्यू एनिमी राइज अगेन। अब यहाँ पे हम लोग राइज अगेन को सिलेक्ट करेंगे और इसके साइज़ को हम लोग इंक्रीज़ करेंगे 300 पे। कंट्रोल ए करके सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और सेंटरली अलाइन करेंगे सबको। अगेन राइट क्लिक करेंगे, replace with and replace with After Effects composition पे क्लिक करेंगे। सेम वे में टेक्सचर ड्रॉप करेंगे, उसके बाद में टेक्सचर अलाइन करेंगे टेक्स्ट के साथ में, अल्फा मैट ऑन करेंगे यहाँ से एंड हमारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करके कंट्रोल डी करेंगे, इसको ड्रैग करके सबसे नीचे ड्रॉप करेंगे, ड्रॉप शेडो इस पे लगाएंगे, ओपेसिटी को हम लोग यहाँ से 100 कर देंगे, डायरेक्शन 180 डिग्री, डिस्टेंस 25 एंड सॉफ्टनेस 35 एंड यहाँ से सिलेक्ट करेंगे शेडो ओनली एंड यहाँ से इसकी विजिबिलिटी ऑन कर देंगे। और अब जाएंगे premiere pro में और इसको शिफ्ट करेंगे ट्रैक 2 के ऊपर एंड सिमिलर वे में इसकी भी ड्यूरेशन को हम लोग डिक्रीज करेंगे 3 सेकेंड। यहाँ से हम लोग हमारे बैकग्राउंड को कॉपी करके और इसके नीचे अलाइन कर देंगे। अब गाइज हम लोग फर्दर क्लिप क्रिएट करेंगे, तो मैं जल्दी से फर्दर क्लिप क्रिएट कर देता हूँ और मैं जल्दी से इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो जाए। अब गाइज मैंने ये सारे टेक्स्ट यहाँ पे क्रिएट कर दिए हैं। अब इनमें इफेक्ट देने के लिए, जैसे कि जो हमने फर्स्ट क्लिप में जो हमने इफेक्ट दिया था वही सेम इफेक्ट दूसरी क्लिप्स में भी देने के लिए एक सिंपल सा प्रोसीजर हम लोग यूज़ करेंगे। हम लोग यहाँ से फर्स्ट क्लिप को सिलेक्ट करेंगे और इसके मोशन को हम लोग यहाँ से इफेक्ट कंट्रोल में कॉपी कर लेंगे। दूसरी क्लिप को सिलेक्ट करेंगे, उसके मोशन पे हम लोग राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट कर देंगे, तो ये सेम इफेक्ट इस क्लिप पे भी लग जाएगा। तो अब इस क्लिप को सिलेक्ट करेंगे और इसके स्टार्टिंग में जाएंगे और यहाँ से जो इसकी रोटेशन माइनस सेवन डिग्री थी इसको सेवन पे कर देंगे। सेम वे के अंदर दूसरी क्लिप को सिलेक्ट करेंगे, मोशन को सिलेक्ट करेंगे और पेस्ट कर देंगे एंड स्टार्टिंग पॉइंट पे इसकी रोटेशन को हम लोग माइनस सेवन पे ही रहने देंगे। एंड लास्ट क्लिप को सिलेक्ट करेंगे, मोशन पे पेस्ट कर देंगे एंड यहाँ पे इसकी रोटेशन को हम लोग कर देंगे सेवन डिग्री पे। अब गाइज इसमें हम लोग फर्दर क्लिप्स यूज़ करेंगे जो हम लोग इसका एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे, तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले एक और बैकग्राउंड क्लिप जो है उसको सिलेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड जेपीजी को हम लोग ड्रैग करेंगे और टेक्स्ट लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे। यहाँ से इसकी ओपेसिटी को हम लोग कर देंगे अराउंड 90% पे और इसके ब्लेंड मोड को हम लोग कर देंगे स्क्रीन पे और इसको एक्सटेंड कर देंगे हम लोग टिल एंड। अब गाइज इसमें हम लोग ऐड करेंगे डस्ट, तो इस क्लिप को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और बैकग्राउंड वाली के ऊपर ड्रॉप करेंगे और यहाँ से इसके ब्लेंड मोड को हम लोग चेंज कर देंगे स्क्रीन पे और इसकी ओपेसिटी को हम लोग कर देंगे 80 पे एंड then इसके भी साइज़ को हम लोग इंक्रीज़ कर देंगे अराउंड 12 सेकेंड पे। अब गाइज इसमें हम लोग ऐड करेंगे ऑप्टिकल फ्लेयर। तो ऑप्टिकल फ्लेयर ऐड करने के लिए हमारे पास में ऑप्टिकल फ्लेयर की फाइल है, इसको हम लोग ड्रैग करेंगे और डस्ट के ऊपर लेयर पे ड्रॉप करेंगे एंड सेलेक्ट करके इसके ब्लेंड मोड को हम लोग यहाँ से चेंज कर देंगे स्क्रीन पे। अब गाइज इसमें हम लोग स्पार्क देंगे तो स्पार्क को हम लोग सेलेक्ट करेंगे, ऑप्टिकल फ्लेयर के ऊपर इसको ड्रॉप कर देंगे और स्पार्क क्लिप को सिलेक्ट करके इसके ब्लेंड मोड को हम लोग चेंज कर देंगे स्क्रीन पे। अब गाइज यहाँ पे हम लोग क्रिएट करेंगे एक एडजस्टमेंट लेयर। तो एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट करने के लिए हम लोग न्यू आइटम पे क्लिक करेंगे और एडजस्टमेंट लेयर पे क्लिक करेंगे एंड ओके प्रेस करेंगे। देन एडजस्टमेंट को ड्रैग करके और स्पार्क लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे एंड देन एडजस्टमेंट लेयर को सिलेक्ट करेंगे और इसके ब्लेंड मोड को हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई पे और इसकी ओपेसिटी को हम लोग यहाँ से कर देंगे 70% पे। अब गाइस हम लोग एक और एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट करेंगे और इसको ड्रैग करेंगे और प्रीवियस एडजस्टमेंट लेयर के ऊपर वाली लेयर पे इसको ड्रॉप करेंगे एंड इसके भी साइज़ को हम लोग इंक्रीज करेंगे। देन इस एडजस्टमेंट लेयर को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जाएंगे हम लोग हमारे इफेक्ट्स के अंदर और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे क्रॉप और इसको ड्रैग करके एडजस्टमेंट लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे एंड देन क्रॉप में टॉप हम लोग करेंगे 10% एंड बॉटम हम लोग करेंगे 10%। तो ये हमारे सिनेमैटिक बार यहाँ पे क्रिएट हो गए। अब गाइज इसमें हम लोग ऐड करेंगे कुछ ऐश पार्टिकल। ऐश पार्टिकल्स को हम लोग ड्रैग करेंगे और इसको हम लोग एडजस्टमेंट लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे और इसको सिलेक्ट करके इसके ब्लेंड मोड को हम लोग कर देंगे स्क्रीन पे एंड अगेन क्रॉप को सिलेक्ट करेंगे और ऐश पार्टिकल लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे और यहाँ से टॉप से कर देंगे 10 एंड बॉटम से कर देंगे 10%। अब गाइज इसमें हम लोग थोड़ा फॉग इफेक्ट देंगे। अगर आप फॉग इफेक्ट नहीं देना चाहते तो भी चलेगा, अगर आप फॉग इफेक्ट देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। फॉग को सिलेक्ट करेंगे, ऐश वाली के ऊपर इसको ड्रॉप करेंगे और फॉग को सिलेक्ट करके इसके ब्लेंड मोड को हम लोग कर देंगे एक्सक्लूजन पे, इसकी स्केल को इंक्रीज करेंगे हम लोग 200 पे और इसकी ओपेसिटी को हम लोग ड्रॉप कर देंगे अराउंड 50% पे। क्रॉप को सिलेक्ट करके फॉग वाली लेयर के ऊपर ड्रॉप करेंगे एंड टॉप से हम लोग इसको क्रॉप करेंगे 30% एंड बॉटम से इसको क्रॉप करेंगे 30%। तो अब हमारे सिनेमैटिक बार इंटैक्ट है। तो ये गाइज हमने पूरा इफेक्ट रेडी कर दिया है। अब जो एक्सेस क्लिप है इनको हम लोग डिलीट कर देंगे। तो इनको डिलीट करने के लिए पहले हम लोग रेजर टूल सेलेक्ट करके इनको कट करेंगे एंड देन इनको सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। अब गाइज इसमें हम लोग देंगे बैकग्राउंड म्यूजिक। तो बैकग्राउंड के लिए, बैकग्राउंड साउंड के लिए हमारे पास में ऑलरेडी है, इसको हम लोग ड्रैग करेंगे, ऑडियो लेयर के ऊपर इसको ड्रॉप करेंगे। अब गाइज इस क्लिप को हम लोग करेंगे एक्सपोर्ट। तो एक्सपोर्ट करने के लिए हम लोग कंट्रोल एम प्रेस करेंगे, आउटपुट नेम cinematictitle ही रहने देंगे और प्रीसेट्स में जाके इसको हाई क्वालिटी पे कर देंगे और इसको यहाँ से हम लोग एक्सपोर्ट कर देंगे। तो अब ये गाइज हमारी क्लिप एक्सपोर्ट होना चालू हो गई है। हमारी क्लिप पूरी तरह से एक्सपोर्ट हो चुकी है। तो सीधा चलते हैं डेस्कटॉप की तरफ और देखते हैं कि कैसा लगेगा हमारा ये इफेक्ट।
सो गाइज कुछ इस तरह से आप लोग Premiere Pro software plus After Effects का यूज़ करके आप लोग एक cinematic intro क्रिएट कर सकते हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियोस में, प्लस आप अपने गेमिंग चैनल के ऊपर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए ट्यूटोरियल के साथ में। टिल देन स्टे सेफ, जय हिंद।